को एक आपको बीदियो ब्लर खरनिये है को चावर के दिख रहा होगा कोई ऐसे के पिर सब मादर से कारी के किया हैкий और इस सहीब्लर करेंगे किया है normal वोई से वीडियो मैंने शूट करी थी ya ब्लर एफक्त मैंने किस तरीके किया है तक विडियो में sneaking कर films मैं आपको इक बस करना यह वीडियो को लासें तक देखान गा एक एक पुइंट समझते चलिएगा अब आपकी मही कि स्क्रीन पर ले चलता हूं वहां पर समझाता हूं कि तरीके के ब्लर इफेक्ट कैसे करना है अभी मैं दिखाता हूं कि यह मेरी बॉड़ी है यहां तक ब्लर इफेक्ट आपको नहीं दिख रहा है साइड में ब्लर इफेक्ट है अभी मैं यहां पर यह हाथ लेके गया मेरा तो यह देखिए इस तरीके का आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा अगर आप अपने बॉडी से ज्यादा हाथ ऐसे ले जाओगे तो आपका ब्लर हो जाएगा पर आपकी बॉडी पूरी इस तरीके से नेच्टरल दिखेगी और पीछे का बेग्राउंट ब्लर दिखेगा ज पर वीडियो चाहिए फीडबैक देना वो दे सकते हो कमेंट सेक्शन में ज्यादा बात किननी हो जाएए इस्टाग्राम पर फॉलो करके वहां पर डीम कीजिए मैं आपसे ज्यादा बात कर सकता हूं अभी चलता हूं मोगा अपने मोबाइल स्कीन पर चलिए मैं आपको बत सबसक्तिहां है फिर आपको अप्लस आइकन क्लीक करना है फिर ट्स मेहिनत अगर आपको चीज़ को अपनी क्योल्टी बढ़ाना है तो हाप जरूर उस छीज को अप्लाई करना चाहिए 03 अगर आपके पास simple mobile है आपके पास नहीं देजला रहे तो आप अपनी मेनत के दम पर भी आच्छी खासी quality लोगों को दे सकते हो और जितना quality content वीडियो बनाओगे उतना ही YouTube पर आपकी वीडियो चलेंगी तो यहाँ पर मैं सबसे पहले इनकी वीडियो उसको आंगे और पीछ सबसे पहले आपको यहाँ पर देखना है कि यह आपका जो यह जह आपका जो बॉडी है यह आपका subject है ठीक है अब यीतना छोड़ के यह आपका इधरका side और इधरका side यह आपका background है यह वह और यह आपको किस तरीके से अपने background को blur करना है मतलिब यह पूरा वाला सब्सक्राइब करना है फिर आपको यहां पर फील फालय कृण करना है क्लिक करने के बार में को यहां पर अब इसको उठा लेना है इस से जधा आपको हर्ड ब्लर नहीं करना है अब इसको इतने वाले पार्ट पर रख देना है किस तरीके रखना यह आप अपने हिसाब से समझेए क्योंकि आपकी वीडियो किस तरीके से है उससे पहले मैं इस वीडियो को थोड़ा सा क्रॉप करूंगा जिससे यह नीचे की जो मनलब करते हैं यह लेक्स है यह बिल्कुल बराबर से आजाएगा तो और अच्छे से ब्लर हो जाएगा तो यहां पर इस वीडियो को मैं इस तरीके से इस एंगल पर कर लेता हूं ओके बिल्कुल बेस्ट अब यहां पर इसको सिलेट कर देता हूं अब बलर वाले एफट को किस तरीके डालना है यहां पर सबसे पहले आपको इस साइज में कर लेना है मैं अपने में करके दिखा रहा हूँ आप किस तरीके वह आप कर सकते हो इसकी एक कॉपी बनाते हैं डुप्लिकेट अब यही सेम टू सेम इधर भी लेकर आना है तो हमारे दोनों तरफ का जो में में बैग्राउंड है वह बलर हो चुका है अभी यहां पर इसको इस तरीके से कर लेंगे तो यहां पर भी मैं दिखा दू कि यह देखिए इधर का बलर हो चुका है इधर का बलर ह करना है अब यहां से उठाना है कि यहां पर और इसके साइच को थोड़ा सा मिनिमाइस कर लेना है कि साइच को थोड़ा से छोटा करेंगे और इस एंगल पर रखेंगे अगर आप चाहें तो थोड़ा सा आप इसको तेड़ा भी कर सकते हैं जैसे कि इस तरीके से ऐसे करके इस तरीके रख सकते हैं तो मैं विल्कुल साइट से रखना पसंद करूंगा ओके और थोड़ा से यही इधर भी में लेके आऊँगा अब इसकी copy एक और बनाते हैं duplicate, same to same अब इसको थोड़ा से तेड़ा करेंगे इस तरीके से और थोड़ा ज्यादा होगे यहाँ से इसको इस तरीके करेंगे और यहाँ ऐसे रख लेंगे, ठीक इस तरीके से अब यहाँ पे एक और copy version लेंगे इसका duplicate और यह जो आएगा इसको यहाँ पे थोड़ा छोटा कर लेते हैं यह जाएगा उपर की तरफ यह उपर जाएगा तो जितना हो सके आप इसको उपर ले जाएए यह ठीक है बिष्ट, अब यहाँ पे काफी अत्तक बिलर हो चुका है, अब मैं दो मिट लिए वीडियो को पॉस्ट करता हूँ, अब आप देख रहे हो को थोड़ा से इदर उतर थोड़ा से तिर्षा है, उसको मैं सही कर लेता हूँ, आपको अपने साथ सो सही कर लेना है फिर आंगे दिखाते हो आपको क्या करना है मैंने यहाँ थोड़ा सा कर लिया है, फिट अपने साथ से अब आपको यहाँ देखना है कि आपके पास टोटल यहाँ पे एक, दो, तीन, चार करीबन चार होंगी 1, 2, 3, 4, 5, यहाँ पे 5 हैं, एक उपर की ठीक है चार यहाँ पे लेयर आपको दिख रही होंगी, यह देखिए 1 by 1 यह देखिए यह आपको सब लेयर्स दिख रही होंगी इसी की आप सब से पहले फर्स्ट वाली लेना है आपकी जितनी बड़ी वीडियो है, उसे सबसे आपको ऐसे बढ़ाते चले जाना है मतलब यह है कि आपकी जितनी वीडियो की लेंथ है, उतना ही आपको इस ब्लर लेयर की भी लेंथ कर देंगे अब हम दूसरी blur वाली layer लेंगे अब यहाँ पर दूसरी layer को भी जितनी वीडियो की length है उतना हम लोग कर देंगे तो ऐसे आपको जितनी है वाला 5 है पांचो की करना है पांचो layer आपकी करने के बार में कुछ वीडियो इस तरीके दिखाई देगी यहाँ मैंने पांचो layer को one by one कर लिया है जितने वीडियो की length थी उतना हमने कर लिया है उसके बार में यहाँ पर देखिए पांचो length हो चुकी है अब मैं अगर वीडियो को अपनी play करता हूँ तो यहाँ पर देखिए कि पूरा blur background दिख रहा है तो यह चीज़ आपको ध्यान देनी है कि आपका जो subject है वो subject के अगल बगल का background blur रहेगा और सिफ subject आपका non blur रहेगा तो इस तरीके से आप थोड़ी से मेहनत से और थोड़ी की editing trick से आप अच्छा कासा background blur दे सकते हो अब यहाँ पर अगर आप कुछ भी लिखते हो या पर कुछ भी टेक्स्ट वगेरा डालते हो मालीजी मैं यहाँ पर अपना नाम डाल देता हूँ तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में यहाँ पर यही चीज़े इसलिए अगर आपको थोड़ा सा मेनत करनी आती है थोड़ा सा editing कर सकते हो तो आप अपनी वीडियो को बिना पैसे लगाए बिना DSLR खरीदे आप यहाँ पर काफी अच्छा edit करके ही background blur कर सकते हो काफी अच्छा देखने में लगेगा यहाँ पर एक चीज़ में आपको और बता दूँ कि अगर आपका background blur होता तो आप कुछ भी रखते हो तो वह भी अच्छा दिखेगा यहाँ पर मैं इसको भी कर लेता हूं ठीक वह यहाँ पर color में यहाँ पर red choose कर लूँगा और यहाँ पर background इसका black कर देता हूं ठीक है अब यहाँ पर देख से तो काफी अच्छा देखने में लग रहा है तो काफी जो वीडियो की quality होती हो इनहेंस हो जाती है मलब काफी अच्छी हो जाती है इसलिए मैं कहता हूं कि आपको background जितना अच्छा हो सके उतना अच्छा यहाँ पर रखना है तो यहाँ पर दोस्तों इसी के साथ आप अपनी वीडियो में विराम लेता हूं आपको यह वीडियो कैसे लगी जरूर बताना है और यह मेरी ट्रिक कैसे लगी background ब्लर करने की वह आप करेंगे कि ने करेंगे यह भी बताना है कोई चीट पूछना हो त सब्सक्राइब आप जब भी करिएगा जब आप कुछ तरीकी की वीडियो से देखनी हो नहीं तो आप कोई जरूरत नहीए आप सब्सक्राइब मत करिएगा मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा हूं तो दोस्तों आजकी वीडियों पर से तना है था थैंक्स वोजी फ्रcome keto जैह जैवारा